सुप्रभात अन्यदाता कारिक्रम मां आप सव खिडुत मित्रोंनू स्वागत चे मित्रों आपना प्राचिन कुरुशी व्यवसायोंने वदू फर्दाई बनावाना आश्वय साथेज कारिक्रमी शर्वात करिये आजना मुख्य अन्शोती करता है नमस्कार खेलूत मित्रो खरीप सिजन मा खाश करीने जो आपने कठोण पाक लेवाई इसता होई तो तल मह गड़ दने तुवेर एकदम टुका गडाना पाक अने धन्य पाक नी पसंगी करवाम आवे तो बाजरानो पाक छे ए टुका गडानो और अचो खर्चा अने उत्तम पाक आपनी समक्स आवे छे मित्रों बाजराना वावेतर माटे बीजनी पसंद्गी ए महत्तम उत्पादन मेढवामा अगत्यनो भाग भजवेशे तेमा चोमासु बाजरानी वावणी माटे मोडी पाक्ती जातों मा जी एचबी 558 अने जी एचबी 732 नी वावणी करी शकाये छे तेमाज जो मध्यम पाक्ती जातनी पसंद्गी करवी होई तो जी एचबी 745 सारी जातो छे तेमज वहली पाक्ती जातों मा जी एचबी 538 अने जी एचबी 709 नंबर मुख्य जातो छे चमासामा जो वावनी लायक वर्षाद 15 जुलाई पची थाए तो वहली पाक्ती जातों नू वावेतर करवू सला भरियू छे आ त्रोन चार जातों छे वद्दू उत्पदन आपती जातों छे औने रोक प्रतिकरक सकती पन सारी विधरा आवे छे तो आपड़े आ जातों नू बाजरानू वावेतर करी औने टुका गाला निंदर आपड़े पाक लई सक्ये छे जारे पन भावरणीलेक वर्सा थाई तारे धान्य पाकोनी जारे पसंदी करवा नि आवे तो बाजरानू वावेतर आपड़े शरण ताथी करी सक्ये छे तो बाजरा नो वावेतर क्षारिय भास्मिक के बास्मिक जमीन मा करवानू होई तो बियारण नो दर 6 किलोग्राम प्रती हेक्टर राखवा थी पूर्ता प्रमाण मां चोड़नी संख्या मेडवी शकाई छे जे विस्तार मां बाजराना पाक मां शरुआतना दिवसो मां जगाब मारानी एडनो उपद्रव रहत होई तो पन बीजण दर सवायो राखिने विस्ती 25 दिवसे पारवनी समय उपद्रव युक्त छोड उपाड़ी लेवाथी सारु नियंत्रण मड़े छे मित्रो बाजरानों वावेतर अंतर जोईये तो हडकी रेताड तेमाज गोहराडु जमिन मां वावेतर अंतर 45 सेंटीमीटर राखवामा आवे छे जारे काडी औन मध्यम काडी जमिन मां वावेतर अंतर साइट सेंटीमीटर राखवामा आवे छे वावेतर बाद पारमणी नी क्रिया उपर वाद करिये तो पाक ज्यारे पंदर थी 20 दीवस्तनों थाए त्यारे बे छोड़ वच्चे नू अंतर 10 थी 12 सेंटिमीटर नू रहे ते प्रमाणे वदारेना नबडा, रोग औने जिवात लागेल छोड़ने खेची काडवा पाक उग्या बाद दसेक दिवस्ती निंगल मा आवे त्या सुधी मा पाक निंदर ना नियंत्रण माटे अने जमिन नी भौतिक परिस्तिती सारी रहे ते माटे बे थी 3 आंतर खेड करवी जे विस्तार मा मजुरोनी अचत होए ते विस्तार मा निंदर नाशक दवा एट्रो जोन हेक्टर दीट 0.5 किलोग्राम सक्रिय तत्व मुझब वामनी बाद तुरंतज परंतु बीजनस फुरन पहेला 500 लीटर पाणे मा ओगाडी ने छटकाव करवानी बलामन करवामा आवे छे फुईट थीजे और डांडले चड़तो होए त्यारे एक वखत पूर्ति खातर तरीके नाइट्रो जन आपड़े 40 किलो आपिए अटले यी बाजिरानों डांडर टुकमा विवस्ति थीजे और आपड़ो पाक अरो परो थीजे अटले आब ये तुकमा खातर कूल खातर एक एक तर एसी किलो नाइट्रो जन और चाली किलो फोस्प्रस अटले एक दम नहिवीत खातर मा आपड़े पाक वावी और आपड़े ख्यतर वावी सक्के ची ओच्छा खर्चे और आपड़े नू शारुए उत्पदन मेड़ी सक्के ची धान्य प्राको मान मित्रो चोमासु बाजरामा सेंद्री खातर नू महत्वापण आगवू छे सेंद्री खातर वदू उत्पदन मेडवा माटे मुख्य तत्व छे जे जमिन नू प्रत सुधारी तेमा थती जैविक प्रक्रियाव माटे जवाबदार शुक्ष्म जीवोनी संख्याने जाडव जमिननों अमलता आक जाडवी राखवा आपेल खातर ना कारेक्षम उपियोग मा अन जमिननी तंदोरस्ती जाडववामा अगतेनों भाग बजवे छे साम्मान रिते बाजरानों पाक खेडू तो जया हडकी जमिन हो एत्या उगाडता होई छे तेवा संजोगों मा सेंद्री खातर आवी खराब जमिन मा उमेरवा थी उत्पादन मा वदारों मेडवी शकाई छे अत्रेना केंद्र द्वारा करवामा आवेला अखत्रावना परिणामों पर्थी सिद्ध थहेल छे के हेक्टर दीट 10 तन चाणियू खातर प्रात्मिक खेड पहला जमिन मा भेडववा थी उत्पादन मा असरकारक वदारों करी शकाई छे अने जमिन नी उत्पादेकता पन जड़वाई रहे छे मित्रो चोमासू बाजरामा जेविक खातर नी वाद करिये तो संशोदनना परिणामे तारण कड़वामा आवेल छे के बाजराना पाक मा चार किलोग्राम बियारण नो 20 ग्राम एजर्टोबेक्टर अत्वा एजोस्पाइरिलम कल्चेर वड़े बीजमा अवजत आपी वावेतर करवामा आवे तो बलामन करेल नाइट्रोजन यूक तक खातर नो अर्दो जत्थो बच्चा विशकाई छे अंतरपाक तरिके वावेतर करी वदू आवक मेडवी शकाई छे बाजरान यंदर विएतर वक्षत में आंतर खेल करो अटले निंदामर्थी पान मुक्त थी जाई से क्यारपचियमा कोई यटलो बदू निंदामर्थावाना सत्यताव उच्छी होई से आपना राजिना खेलू तो विवित प्रकारना पाको नू आयोजन वरसबर करता होई चे अने जे माती वदू आर्थिक नफो मेडवा माते तेवो खुब अच महिनत करता होई चे तान्य वर्गमा अगत्यना यवा बाजरिना पाकनू वावेतर पर अपना राजिना खेलू तमित्रो करता होई चे आवा पाकनू सारू तेमच गुणू अत्ता सपरूत पादन लिवा माटे आपने तेनी वावने तेमच पाक सरक्षन उपर खुब अत्या नापता होई चे तेमच हालना समयमा बाजरिना पाकना सरू आतना दिवसु चाली रही आची केजी दरम्यान छोडनो सारो उगावो मेडवा माटे तेमा करवामा उता विवित केर कार्यों समय सर करवा जरूरी चे चेमा पूर्तिक हातर पी यत तेमच निंदन नियंत्रन जेवा कार्यों महत्वना चे चो आ खेर कार्यों करवामा समय सुचकता न जड़वाई तो तेनी असर पाकना विकास उपर जणाई चे तेमच समय जता उत्पादान उपर खराब असर परती होई चे चे वदू नफो मेडवामा माटे मट्ट अवर दुपो करी सके छे तो आवा महत्वना पार्क माँ चरूरी येवा खेर कार्यों मा निपून ता केवी रिते दाखवी तेवी सेविस्रू चर्चाकारी आज नी अन्न दातानी अप्रस्तुती माँ खेडूत मित्रों आपना राज्जी गुजरात मा स्तारू एवु हवामान होवा थी आपना दरेक विस्तार ना खेडूतो हवामान मुझव बदाज पाको लेता होए छे हालना समय मा मित्रों आपने चोमासु बाजरी नी वावनी करी हशे आपना खेतर मा आपाक लेराई रहो हशे तो आपने विस्त्रूत चर्चा करी शूँ जे मित्रों आपने वर्षात खेचाता मोडी वावनी करवानी हशे तेओ बाजरी नी GHB 538 जातनू वावेतर करी शके छे केम के आज आतनू 15-20 जुलाई सुदी नू आवेतर करी शकाई छे जो मित्रों आवक्ते खेतर मा करवाना खेत कार्यों विसे चर्चा करिये तो आवक्ते पारवनी, खालापूर्वा, निंदामाण, तेमाज पूर्ती खातरों नो जथ्थो आपवानू कारी करवानू रहे शे मित्रों सारू उत्पादन लेवा माटे आपने प्रती एकम छोड़नी संख्या जाडववानी होए छे ते थी जारे जमीन मा भेजनू प्रमाण होए त्यारे पारवनी करवी जोईए तेमाज जा खाला देखाता होए त्या छोड़ चोफी खाला पूरी देवा जोईए आगड वाद करिये तो मित्रों चोमाज पाक मा निंदामण नो उपद्रव वधारे पड़तो जोवा माडे छे ए अपना मुख्य पाक साथे हवा, प्रकाश, पोशक्तत्व तेमाज भेजनी लभ्यता माटे अंदरों अंदर हरिफाई करे छे जे थी प्रती एकम उत्पादन मा गटाडों नो दाई छे आ माटे चोमासु बाजरीना पाक मा एक थी बेवार हाथ थी निंदामण करवू तेमाज अंतर खेड करवी पन जरूरी होई छे एना थी जमीन मा हवानी अवर जवर वदवा थी छोड़नो विकास सारो थाए छे अने निंदामणनों नियंत्रण पन अंतर खेड थी करी शकाई छे अवे मित्रों चोमासु बाजरीना पाक मा पीयत विशे वाद करिये तो पीयत नी जरूर होती न थी पन जे विस्तारों मा वर्साद नी उनप होए त्या कटो कटी नी अवस्ताय जरूरी पीयत आपवू तेमत जमीन मा भेजनू प्रमाण जाडवी राखवू ए अगत्यनी वस्तू छे केमके मित्रों बाजरी ये ओछा पाणी मा थतो पाक छे जे थी करीने जो वर्साद वधारे होए तो खेतर मा थी वधाराना पाणी नो निकाल करवो जरूरी होए छे हवे मित्रों जो पूर्ती खातरों नी चर्चा करिये तो आ वक्ते 40 किलोग्राम नाइट्रोजन प्रती एकरे आपवानू रहे छे आ खातर चास मा अपवो जोईये जे थी चोड ने खातर नो पूरो लाब मड़ी शके छे अने सारो विकास पामे छे मित्रों चोमासू बाजरीना पाक मा रोग जिवात नी वाद करिये तो आ समय गाब मारानी इयर्ड ना उपद्रव जोवा मड़े छे बीजा बदा रोग जिवात पाक नी अन्तिम अवस्था आवे छे पण पाक नी शरुवात नी अवस्था मा डूक कोरी खाना रियर्ड ना उपद्रव जोवा मड़े छे जे थी चोड लंगाई जाये छे तो आ इयर्ड ना नियंत्रण माटे एंडोसलफान के क्विनोलफोस 20 मिली दवा 10 लीटर पाणी मा बेडवी छटकाव करवो तो मित्रों चोमासु बाजरी ना पाक मा आ समय करवाना थता खेत कार्यों वीशे जे आपने चर्चा करी तेम समय सर अने वेगनानिक अभीगम अपनावी करवामा आवे तो आ पाक थी सारामा सारुएव उतपादन आपने मेडवी शकिये छिए वत्ती जती वस्ती ना लिदे दिन प्रती दिन खेती लायक जमीन घटती जाये छे जेनकारणे ओची जमीन मा वधू उतपादन लेवा माटे खेडूतों अथाग प्रयातन करता रहता होचे वत्ती जती मांगने पुरी करवा खेडूत मित्रों ओची जमीन मा वधू उतपादन लेवा माटे वर्ष दर्म्यान केरेक त्रान्थी पन वधू पाक लेता होई छे आथी जमीन मा पोशक तात्वोनी उनप सर्जाती होचे आ उप्रांत रासानिक खातर नो वधू परत वप्राश करवामा आवतो होई जमीननी फर्दरुपता दिन प्रती दिन घट्ती जाये छे आकारने पाक उतपादन तेमज तेनी गुणवत्ता पन घट्ती होचे जमीननी प्रत सारी रहे तेमाटे आपने पशुओना मण मुत्र तेमज खेत पेदाशो ना आउशेशो नो योग्यरीते उप्योग करी सजीव खातर बनावी शक्या छे आवा खाती अर्थी जमीननी फर्द रुपता वदे छे अने पाक उतपादन तेमज तेनी गुणवत्ता वत्ती होचे तो आसा जीव खातर नी अगत्यता विशे माहीती मेडवे अन्न दातानी आज जलाक मा खेडोत भाईयो आजे आपने जैविक खातरों विशे बात करीए तो जैविक खातरों ए पाक उतपादन मा पंदर थी विस्टका जेटलों वधारों करे छे जैवी खातरों मा जे सुक्ष्म जिवानुओ छे तेनो उप्योग करी एन्नु वधारे मास कल्चर करीने खासकरीने तेना करियर के लिगनाई ट्रांस साथे मिक्स करी तेने बनावामा आवे छे दस लाग ठी 1 करोड जटला सुक्ष्म जिवानुओ एक ग्राम नी अंदर होई छे 10 ग्राम जमीन्नी अंदर 12 करोड धी मांडी ने अड़ी अबच जटला सुक्ष्म जिवानुओ होई छे अने जे माँ उप्योगी जीवाणूँ ओछे जे जमिननी फर्द रुकता माँ बधारो करे छे तेने वेग्नानी को ये जुदा पाड़ी अने लेबोरेटरी नी अंदर प्रयोक्षाडा मा तेनू रिस्थर्च करी अने माध्यम साथे मिक्स करी ने जुदा जुदा पाक नी अंदर चकासलनी करवा मा आवे छे तेमा खासकरीने आपने जे राइजोबियम कल्चर एजेटो बेक्टर एजोस्पोरियम अने फोस्फेट कल्चर विशे बात करिये तो राइजोबियम कल्चर छे तेनी अंदर राइजोबियम ना जुदा जुदा जातमाधी बनावा मा ए पाकनाज राइजोबियम ने अल्गी करण करीने प्रयोग शाडामा बनावामा आवे छे। ए उप्राद धरुबाडियाना जे धरु होई एने पन फानीनी अंदर द्रावणमा राखीने आपीशक आई छे। तो पन आ जिवानों नाश पामे छे। एले दर वर्षे कठोडवर्ग ना पाक होई एनी अंदर राइजोबियम कल्चर नी मावजत अवशिय आप पी जोईए। त्यार बाद एजेटोबेक्टर नी बात करिये तो आ पन एक सुक्षम जिवानों ओछे। जे मुक्त हवामाधी नाइट्रोजन ने जमिनमा उमेरे छे। एने कोई पाक नी सहवास नी जरूर न थी। एजेटोबेक्टर मा कार्योशिल अवस्थानी अंदर हवामाधी नाइट्रोजन मिक्स करे छे। एटले जमिनमा 25-50 किलो नाइट्रोजन पर हेक्टरे उमेरे छे। जेती करीने छोडने नाइट्रोजन नी जरूरियात ए आ बेक्टेरिया पूरी पाड़े छे। जेरे रैजोबियम बेक्टेरिया छे ए एक हेक्टर ए पच्चासती मांडी 300 किलो ग्राम सुधी नाइट्रोजन जमिनमा मिक्स करता होवा थी। जे मुख्य पाक छे एने त्यार पच्छी नोजे पाक ववातो होई एने माटे पन फाइदाका रख छे। त्यार पच्ची एजोस्पेरियम नी बात करिये तो एजोस्पेरियम छे ए हवा माधी मुक्त नाइट्रोजन ने फिक्स करी जमिनमा आपे छे। एने पन कोई पन पाक ना सहवास नी जरूर न थी। ए मुक्त जमिनमा रही। नाइट्रोजन ने मिक्स करे छे। त्यार पची जे फोस्पेरियम छे ते जुदी जुदी बेक्टेरिया नी जातो छे। एनो उप्योग करवा माँ आवे तो वधारे माँ वधारे जमिनमा फोस्परस जमिनमा लभ्य करे छे। खासकरी ने आपने जे DAP के सिंगल चुपर फोस्फेट जे काई फोस्फेट फर्टिलाइजर आपिये ची है, ते जमिन मा थोड़ा जमाई नी अंदर मिक्स थे जाए चे, जे थी गरी ने छोड लई शकता न थी, जे रे फोस्फेट कल्चर आपपा थी जे सुक्षम जिवान जे जमिन साथे प्रक्रिया करी अमुक एजिट जोड़ी जे अलभ्य फोस्फेट छे तेने लभ्यस वरूप मा फेरवे चे अने छोड लई शके चे, एरी ते फोस्फेट कल्चर छे ते दर्रेक पाक नी अंदर आपू जोई ये अने दर्रेक पाक ने फोस्फेट ने जरू आम खेडुत मित्रों जुदा जुदा कल्चर छे राइजोबियम, एजेटो बेक्टर, एजोस्पेरियम अने फोस्फेट कल्चर ए खासकरी ने वावनी समय अथ्वातो बीज मावज़त तरीके अथ्वा देशी खातर साथे मिक्स करी ने अथ्वातो साहनी अंदर आपीश चकाई छे, त्यार बची जे धरू वाडियू होई, खासकरी ने शाकबाजी ना जे धरूओ छे, रिंगणी, टमेटी, मर्ची, जे खास रोप उपाडी जेविक खातर ना द्रावणमा बोडी ने त्यार बची वाववाम आवे, तो पन घणो फायदो थाय छे, आम तो ये तरेक पाक नी अंदर जेते भलामन ग्रमाने जेविक खातरों नो उप्योग करवो जोईये। अईने खेडू तो ये आ कल्चर नो उप्योग करी उत्पादन वधार मुझोईये। समाप्त करीशू, आवतिकाले फरी मुलाकात करीशू, क्रूशिनी नवी जानकारियों साथे, त्या सुधी मने रजा आप्षू, नमस्कार। समाप्त करीशू, क्रूशिनी नवी जानकार। समाप्त करीशू, क्रूशिनी नवी जानकार। समाप्त करीशू, क्रूशिनी नवी जानकार।